दोस्तों, फिर से आपका स्वागत है। हम आज ऐसे एक चीज़ के बारे में बात करेंगे जो आपको जो diyer एम्पलीफायर बनाते हैं, जो डाई बनाते हैं तो उसके बहुत ही काम पे आएगा। हम जब छोटा मोटा एम्पलीफायर बनाता है, जितने भी diyer है हम उनके पूछे तो छोटा मोटा एम्पलीफायर जब बनाते हैं तो क्या होता है, हम वो एम्पलीफायर तैयार कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। जैसे कि बीस तीस आईसी का T D A T D A बीस तीस आई सी हो गया, बीस पचास four zero four zero six three eight three, ये जो आईसी वाला पार्ट है ये आराम से हम बना लेते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। मार्केट से आईसी लेके हम नॉर्मल सा डिज़ाइन करके ट्रांसफार्मर लगा के इसको रन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या होता है, प्रॉब्लम तब होता है जब हम कुछ बड़ा एम्पलीफायर बनाते हैं। मान के चलो कि 500 वाट का हम एम्पलीफायर बनाएंगे, तो इसके हिसाब से तो दोस्तों क्या होता है, इसके हिसाब से मुझे पहले क्या करना होता है, वो ट्रांसफार्मर सेलेक्ट करना होता है। तो ट्रांसफार्मर क्या होता है, खुद हम बनाते नहीं है, किसी और से बना के ले आते हैं। तो क्या होता है, हम कहते हैं कि भाई 500 वाट मान के चलो पचास जीरो पचास, पचास जीरो पचास दस एम्पियर, तो क्या होगा, हमारा transformer five five hundred watt output दे देगा। तो वो तो पचास जीरो पचास दस एम्पियर बना दिया। तो क्या हुआ, हम जो एम्पलीफायर बना रहा है अगर वो मान के चलो कि चार सौ पचास वाट का है, चार सौ पचास वाट का है, ठीक है, चार सौ पचास वाट का हो गया। तो ये पचास वाट ज़्यादा ट्रांसफार्मर दे रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। प्रॉब्लम तब होता है जब हमारा एम्पलीफायर के हिसाब से ट्रांसफार्मर 25% ज़्यादा हो जाता है। कि चलो मान के चलो हम ये 12 एम्पियर बना लिया, 10 एम्पियर बनाने के लिए बोला था, उन्होंने 12 एम्पियर बना दिया। मैंने क्या सोच रहा हूँ, चलो ठीक है भाई ट्रांसफार्मर तो अच्छा हो गया तो हमारा एम्पलीफायर बहुत ही अच्छा चलेगा। ये बहुत ही अच्छा नहीं चलेगा। तो क्या होगा दोस्तों, ये 600 वाट का हो गया, 600 वाट का ट्रांसफार्मर हो गया। लेकिन हमारा एम्पलीफायर कितने वाट का है, एम्पलीफायर 450 वाट का। तो ये तकरीबन 250 वाट ज़्यादा दे रहा है, 250 वाट ज़्यादा दे रहा है। तो ये इतना वाट क्या होगा, ट्रांसफार्मर में स्टॉक रहेगा, यही ज़ाहिर सी बात है। लेकिन जब हम हमारा एम्पलीफायर को इनपुट हम ज़्यादा देते हैं, जैसे मान के चलो कि वो नॉर्मल जो भाषा होता है उसको कहते हैं खींच के बजाते हैं हम, जो ज़्यादा इनपुट देता है, इनपुट हम ज़्यादा दे इनपुट अगर हमारा एम्पलीफायर को ज़्यादा मिले सिग्नल तो ज़ाहिर सी बात है ये आउटपुट भी ज़्यादा निकलने का कोशिश करेगा। ऐसा होता है, हम लोगों ने देखा भी है। तो ये क्या होगा, ये एम्पलीफायर हमारा जो ट्रांसफार्मर है, मान के चलो ट्रांसफार्मर के पूरा के पूरा वाट ही खींचने लगेगा, तकरीबन 600 वाट। लेकिन हमारा एम्पलीफायर डिज़ाइन कितने का है, हमारा एम्पलीफायर डिज़ाइन है 450 वाट का। तब क्या होगा, हमारा एम्पलीफायर में जो ट्रांजिस्टर लगा होता है, ये ट्रांजिस्टर बहुत सारा हीट होगा। तो ट्रांजिस्टर हीट होने से क्या होगा दोस्तों, ये हम लोगों को पता ही है, ट्रांजिस्टर जब हीट हो जाएगा ये बर्न हो जाएगा, तो हमारा एम्पलीफायर ब्रेकडाउन हो जाएगा, ये जाहिर सी बात है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके सेफ्टी के लिए, इसके सेफ्टी के लिए हम ट्रांसफार्मर के एसी लाइन पे, एसी मेन जो सप्लाई होता है हमारा, मेन जो 220 सप्लाई होता है, उसमें हम एक चीज़ का यूज़ करते हैं, वो है फ्यूज़। ये सभी लोग यूज़ करते हैं, है कि नहीं? लेकिन ये जो फ्यूज़ हम यूज़ करते हैं तो इसके भी हम कुछ पता नहीं है। चलो भाई हमारा बारह एम्पियर का ट्रांसफार्मर है तो हम क्या करेंगे, चलो मान के चलो दस एम्पियर का फ्यूज़ लगा दिया। तो दोस्तों आप लोगों के पूछ, आप लोगों के मैं पूछना चाहता हूँ, ये दस एम्पियर जो है तो ये क्या फ्यूज़ दस एम्पियर का सही लगा रखा है? बारह एम्पियर ड्रॉ कर रहा है, दस एम्पियर का फ्यूज़ है, ये क्या सही है? ठीक है, ये सही नहीं है दोस्तों, ये एम्पियर सही नहीं है, इसलिए हमारा एम्पलीफायर जलता है। अगर ये 600 वाट का ट्रांसफार्मर है, अगर ये 600 वाट का ट्रांसफार्मर है तो 600 वाट को हमारा एसी में 220 से इसको डिवाइड करो, ठीक है, क्योंकि हमारा मेन जो सप्लाई है 220 वोल्ट, 220 वोल्ट हमारा मेन है, ठीक है। तो क्या होगा, देखो मेन हमारा 220 है तो मेन में 220 को 600 वाट को 220 से डिवाइड करो तो क्या होगा दोस्तों, ठीक है, तो उसमें से जब जितना वो आउटपुट निकलेगा, मतलब कि एम्पियर आएगा, वही एम्पियर का फ्यूज़ हमें डालना है, एंड उससे कम, थोड़ा कम, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो क्या कितना होता है मैं आपको बता रहा हूँ, तो कितना होता है उसको डिवाइड करने में two point two point seven two ampere होता है, लेकिन हमारा 400 वाट है, तो हमारा एम्पलीफायर जितने वाट का है 450 वाट, उसके हिसाब से मुझे लगाना है, ठीक है, तकरीबन 2 एम्पियर का, तो 240 वाट तक जाएगा। तो 220-30 होता है हमारा मेन जो सप्लाई है, वो हम जानते हैं 220 कभी भी नहीं रहता है। तो उसके हिसाब से मुझे जो फ्यूज़ है, ये फ्यूज़, ये फ्यूज़ हमारा 2 एम्पियर का फ्यूज़ होना चाहिए। अगर 2 एम्पियर का मेन सप्लाई का फ्यूज़ है तो हमारा ये 400-500 वाट का, 450 वाट का एम्पलीफायर कभी भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। यही गलती हम करते हैं, सारे लोग करते हैं, वो पता नहीं होता है कि मेन सप्लाई पे फ्यूज़, एक्चुअली ये फ्यूज़ बहुत ही बड़ा फैक्टर है, फ्यूज़ बड़ा ही फैक्ट, बड़ा फैक्टर है एम्पलीफायर के लिए, ठीक है। तो हर एक टाइम जब हम फ्यूज़ यूज़ करेंगे, ये चीज़ ध्यान पे रखिए दोस्तों कि हमारा जितना वाटेज का एम्पलीफायर के उसके हिसाब से ही मुझे फ्यूज़ यूज़ करना है, ठीक है। अगर उससे ज़्यादा फ्यूज़ यूज़ करें तो वो फ्यूज़ का कोई मतलब नहीं रहता है दोस्तों कि वो फ्यूज़ सीधा वायर से भी कनेक्ट कर सकते हो, क्योंकि ये फ्यूज़ अगर हम 10 एम्पियर का लगा दिया, जाहिर सी बात है ये कभी भी नहीं उड़ेगा। तो इसका मतलब क्या है, हम सीधा सीधा मेन को जोड़ दे ट्रांसफार्मर के साथ, फ्यूज़ का ज़रूरत नहीं है, फ्यूज़ तो काम ही नहीं करेगा। इसलिए दोस्तों फ्यूज़ जब यूज़ करें एक चीज़ ध्यान पे रखिए, जो हमारा एम्पलीफायर है, एम्पलीफायर के वाटेज के हिसाब से मेन के सप्लाई का फ्यूज़ रखना है, ठीक है। तो हमारा एम्पलीफायर कभी भी ख़राब नहीं होगा। जब इससे ज़्यादा वाटेज वो खींचने लगेगा तो हमारा फ्यूज़ बर्न हो जाएगा, तो हमारा एम्पलीफायर सेफ मोड में आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा एम्पलीफायर सेफ मोड में आ जाएगा। और एक चीज़ ध्यान पे रखिए दोस्तों, ये तो एक बहुत ही बढ़िया पार्ट है, ये आपको करना ही है। और एक चीज़ है दोस्तों जो हम लोग करते हैं जिसके लिए हमारा एम्पलीफायर ख़राब होता है, ठीक है। वो क्या है दोस्तों, फ्यूज़ तो मेन पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट, हमारा एम्पलीफायर हिसाब से हम ज़्यादा ट्रांसफार्मर, एक्चुअली सारे मसला ट्रांसफार्मर का ही है। अगर ट्रांसफार्मर हमारा वाटेज का नहीं है तो वाटेज जाहिर सी बात है हमारा उसका उतना वाटेज नहीं मिलेगा। अगर एम्पियर हमारा एम्पलीफायर के वाटेज के मैच करता है तो हमारा उतना वाटेज मिलेगा। कभी कभार क्या होता है दोस्तों, जब हमारा एम्पलीफायर शॉर्ट होता है तब जाके हमारा ये फ्यूज़ उठता है, ठीक है। कभी कभार ऐसा भी होता है कि हमारा एम्पलीफायर कुछ भी नहीं हुआ, फ्यूज़ हो रहा है, इसका मतलब हमारा एम्पलीफायर ओवरलोड पे चल रहा था इसलिए फ्यूज़ बर्न हो जाएगा, वही सही है, ठीक है। और एक चीज़ ध्यान पे रखिए दोस्तों कि हम जब छोटा मोटा एम्पलीफायर बनाता है तो ऐसे कुछ ध्यान पे नहीं रखता है, फ्यूज़ भी नहीं लगाता है, लेकिन वो भी ख़राब नहीं होता है। ऐसा क्यों है दोस्तों? और कुछ अच्छे वाला कंपनी का हम बोर्ड यूज़ करें तो वो भी जल्दी से ख़राब नहीं होता है, है कि नहीं? आप लोग देखा होगा शायद कि हम जब अच्छा वाला कोई कंपनी का कुछ किट यूज़ करें तो वो ख़राब होता नहीं है, ठीक है। होम ऑडियो की बात कर रहे हैं हम, स्पेशली होम ऑडियो के लिए। वो क्यों ख़राब नहीं होता है दोस्तों? क्योंकि हम लोग जानते हैं जो हमारा ट्रांसफार्मर से जो फिल्टर करके आउटपुट डीसी आएगा वो डीसी कौन करेगा? एक रेक्टिफायर करेगा, है कि नहीं?
एक रेक्टिफायर करेगा, एनोड कैथोड हो गया, तो एक रेक्टिफायर करेगा। इस रेक्टिफायर हम वन एम्पियर से लेके हम जब यूज़ करते हैं थाउजेंड एम्पियर तक जा सकते हैं, ठीक है। वन एम्पियर से हम जितने भी आगे जा सके जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम अगर फिफ्टी एम्पियर दो लगा दे तो सौ एम्पियर हो जाएगा। तो वन एम्पियर से बा उससे भी कम में स्टार्ट होता है, पॉइंट फाइव एम्पियर से स्टार्ट होता है, लेकिन हमारा वन एम्पियर से नीचे को काम नहीं होता है एम्पलीफायर के कम में। तो वन एम्पियर से लेके रेक्टिफायर जितना भी ज़्यादा आप थाउजेंड एम्पियर जितने एम्पियर चाहो ले सकते हो। लेकिन जब हमारा होम डी जब हम यूज़ करते हैं तो उसमें क्या होता है जी, एक चीज़ दोस्तों कि हमारा एम्पलीफायर जितने वाटेज का है, अगर हम टी डी ए बीस तीस का, अगर हम टी डी ए बीस तीस का एक एम्पलीफायर यूज़ कर रहा है, एक ही आई सी का है, तो जाहिर सी बात है मैक्सिमम पच्चीस से तीस वाट ले लेगा। तो हम क्या करते हैं, इसको रेक्टिफायर करने के लिए जो हमारा ट्रांसफार्मर होता है, शायद मान के चलो हमारा ट्रांसफार्मर है बीस तीस के लिए मैंने एक ट्रांसफार्मर यूज़ किया है दस एम्पियर का, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं कि हम एक बीस तीस आई सी का एम्पलीफायर बनाता है, टी डी ए बीस तीस, इस एक एम्पलीफायर हम बना रहे हैं। इसके लिए हम ट्रांसफार्मर चूज़ किया है ट्वेल्व ज़ीरो ट्वेल्व, मान के चलो कि टेन एम्पियर का। तो इसके लिए क्या सही है, इसको चला पाएगा? जाहिर सी बात है एम्पियर बहुत सारा, अगर दस एम्पियर हो गया तो एक तो एक सौ बीस वाट का हो गया। जाहिर सी बात है टी डी ए बीस तीस एक सौ बीस तो नहीं देगा दोस्तों, मैक्सिमम मैक्सिमम ये ट्वेंटी फाइव वाट तक दे सकता है। तो ट्वेंटी फाइव वाट के लिए हम एक सौ बीस वाट का एम्पलीफायर ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हैं, तो ये जाहिर सी बात है ये इसको जला देगा। लेकिन फिर भी हम जब मार्केट से कुछ किट लाते हैं तो ये ख़राब नहीं होता है दोस्तों, ये चलता है। क्यों चलता है दोस्तों? इसके पीछे मेन जो कारण है वो है रेक्टिफायर, ठीक है। जो हम दस एम्पियर हो, बीस एम्पियर हो, जितने भी एम्पियर हो, जब हम रेक्टिफायर से कनेक्ट करते हैं, मान के चलो हम एक एम्पियर का रेक्टिफायर लगा दिया ट्रांसफार्मर में, वन एम्पियर का रेक्टिफायर, तो जाहिर सी बात है ये बारह वोल्ट वन एम्पियर ही निकलेगा, है कि नहीं दोस्तों? तो ये बारह वोल्ट वन एम्पियर हो, इसका मतलब बारह वाट हो। तो दोस्तों टी डी ए कुछ तीस पच्चीस वाट का है, तो कभी भी ये ख़राब नहीं होगा, ठीक है। यही मेन कारण होता है। लेकिन जब हम हाई पावर का एम्पलीफायर बनाते हैं तो हमारा रेक्टिफायर क्या होता है कि हम कुछ ऐसे रेक्टिफायर यूज़ करते हैं कि हमारा एम्पलीफायर मान के चलो बीस एम्पियर सपोर्ट करता है, बीस एम्पियर सपोर्ट करता है हमारा मेन एम्पलीफायर। लेकिन हम क्या किया, जो हमारा एम्पलीफायर का रेक्टिफायर लगाया है वो हम पचास एम्पियर का लगा दिया, तो जाहिर सी बात है हमारा एम्पलीफायर ब्रेकडाउन होगा।
अगर हमारा पावर सप्लाई 20 एम्पियर से ज़्यादा नहीं है तो रेक्टिफायर हम जितना भी ज़्यादा लगा ले 20 एम्पियर से ज़्यादा कभी भी आउटपुट नहीं देगा, है कि नहीं? तो इसलिए दोस्तों मेन जो मसला है ट्रांसफार्मर का ही है, पावर सप्लाई का है। पावर सप्लाई अगर अच्छा हो, हमारा एम्पलीफायर के हिसाब से हो, तो हमारा एम्पलीफायर आराम से चलेगा, कुछ भी ख़राब नहीं होगा दोस्तों। अगर हमारा एम्पलीफायर के हिसाब से हमारा पावर सप्लाई ज़्यादा हो तो जाहिर सी बात है हमारा एम्पलीफायर ख़राब होगा, ठीक है। ये बहुत ही <clears throat> एक कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है दोस्तों कि हम लोग क्या करते हैं, कोई अच्छा वाला सप्लाई लगा दिया, कुछ हम ध्यान पे नहीं रखते कि इस सप्लाई इस बोर्ड के लिए सही है। हम लोग क्या करते हैं, कोई बड़ा सप्लाई लगा दिया तो चलो ठीक है भाई, सप्लाई तो बड़ा लगा दिया तो हमारा एम्पलीफायर अच्छा चलेगा। ऐसा कोई बात नहीं है दोस्तों। अगर हम हमारा एम्पलीफायर के हिसाब से पावर सप्लाई यूज़ करें तो हमारा एम्पलीफायर कभी भी ख़राब नहीं होगा। और फ्यूज़ कैसे सिलेक्ट करना है वो भी आपको बता दिया। हमारा एम्पलीफायर के वाटेज के हिसाब से, हमारा ट्रांसफार्मर कितना भी वाटेज का हो, हमारे पास मालूम मालूम होना नहीं चाहिए कि हम हम एम्पलीफायर हमारा एम्पलीफायर के चलाने के लिए वो सही है, इतना ही हमें मालूम होना चाहिए और कुछ नहीं मालूम होना नहीं चाहिए कि हमारा एम्पलीफायर जो ट्रांसफार्मर लगा रखा है वो हमारा पचास एम्पियर, सौ एम्पियर, दो हज़ार वाट, तीन हज़ार वाट, चार हज़ार वाट कैरी कर सकता है। वो हम मालूम करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। हमें क्या मालूम करना है दोस्तों, हमारा एम्पलीफायर जो लगा रखा है उसमें हम कितना वाटेज निकल सकते हैं, उसी के हिसाब से मेन पे हम जो फ्यूज़ है वो फ्यूज़ यूज़ करेंगे। और एक चीज़ क्या होता है दोस्तों, हम स्पेशली देखते हैं जो डीजे वाला जो एम्पलीफायर होता है, हाई पावर वाला एम्पलीफायर होता है, ठीक है, उसमें क्या होता है दोस्तों, उसमें दो चैनल होता है, हम लोग जानते हैं, एक लेफ्ट चैनल और एक राइट चैनल, ठीक है। कभी कभार ऐसा भी सुनाई देता है, जो लोग यूज़ करते हैं वो लोग कहते हैं कि भाई हमारा एम्पलीफायर दोनों चैनल पे एक साथ, हर एक एम्पलीफायर जो लेफ्ट राइट वाला एम्पलीफायर होता है वो दोनों चैनल को एक साथ चलाना होता है। ऐसा क्यों बोलते हैं लोग? जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो हुआ होगा जिसमें से ये बात निकल के आई कि भाई दोनों चैनल को, टू चैनल को एक साथ में चला चलाना है, किसी भी एक चैनल को हम सिंगल सिंगल नहीं चलाएंगे। क्यों ऐसा करते हैं दोस्तों? क्योंकि हम इसमें भी एक कारण है, बहुत ही बड़ा कारण है कि हम जो ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहा है उसमें हम चलो मान के चलो दो चैनल चार हज़ार वाट का एम्पलीफायर है, ठीक है। तो एम्पलीफायर के दुनिया में कि हम अगर दो चैनल एक साथ करें तो चार हज़ार वाट का ट्रांसफार्मर की ज़रूरत नहीं है, हम थोड़ा कम भी दे सकते हैं क्योंकि एक एक चैनल दो हज़ार वाट का है, ठीक है। एक एक चैनल कितना वाट का है, एक एक चैनल, एक चैनल चलो लेफ्ट चैनल दो हज़ार वाट का है। तो जाहिर सी बात है हम जो ट्रांसफार्मर लगा रखा है टू चैनल का चार हज़ार वाट एम्पलीफायर, तो हम जो ट्रांसफार्मर यूज़ करेंगे ट्रांसफार्मर हम जो यूज़ करेंगे वो चार हज़ार वाट का करेंगे, है ना। तो इसमें जो रेक्टिफायर लगा होगा वो चार हज़ार वाट कैरी करने के लायक होगा, जो हम ब्रिज डायोड लगाएंगे, है कि नहीं, वो चार हज़ार वाट कैरी करेगा। लेकिन हम जो एक चैनल चलाएंगे तो मान के चलो कि हम लेफ्ट चैनल चला रहे हैं, तो लेफ्ट चैनल कितना वाट कैरी करेगा, दो हज़ार वाट। लेकिन हमारा ट्रांसफार्मर कितने वाट का है, चार हज़ार वाट का है। अगर हम कुछ भी गलती कर दिया, ज़्यादा इनपुट आ गया हमारा लेफ्ट चैनल पे, वो दो हज़ार वाट से ज़्यादा लेने की कोशिश करेगा तो क्या होगा दोस्तों, ये चैनल ब्लॉक हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा, ब्रेकडाउन हो जाएगा ये चैनल। क्यों ब्रेकडाउन होगा? क्योंकि ये जो चैनल है ये दो हज़ार वाट कैरी करने के लायक था, लेकिन हम इसमें पीछे से चार हज़ार वाट दे रहा था, ठीक है। तो हम पता, मुझे पता नहीं चलेगा कि भाई कैसे उड़ गया, मेरे को पता नहीं है, हमारा कंपनी का एम्पलीफायर है फिर भी क्यों जल गया, ठीक है। तो ये इसलिए लोग कहते हैं कि हर जब हम दो चैनल का एम्पलीफायर यूज़ करेंगे तो दो चैनल एक साथ चलाना है। यही मेन कारण है दोस्तों कि इसमें जो ट्रांसफार्मर लगा होता है वो दो चैनल के बराबर लगा होता है। तो अगर हम एक चैनल चलाएंगे तो पूरा ट्रांसफार्मर का जो पावर आएगा एक चैनल के ऊपर आ जाएगा। इसलिए दो चैनल जब चलाएंगे तो दो दो चार हज़ार वाट आउटपुट देगा, दो चैनल पे चलेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा दोस्तों। इसलिए जब हम पावर एम्पलीफायर यूज़ करते हैं तो एक चीज़ हम वो भी ध्यान पे रखते हैं कि दोनों चैनल सही वो बराबर चले, कहीं कम कहीं ज़्यादा ना चले। क्यों? क्योंकि ये जो ट्रांसफार्मर है दोनों को बराबर वोल्टेज सप्लाई करे, ठीक है, यही मेन कारण है। तो हर एक मसला दोस्तों इस एम्पलीफायर के लिए भी ये है, इस एम्पलीफायर के लिए जितने भी एम्पलीफायर है सारे के सारे मसला दोस्तों हमारा वाटेज के ऊपर है, हमारा सप्लाई के ऊपर है, ठीक है। सप्लाई अगर हम कम कर दे तो हर एक एम्पलीफायर स्टेबल हो जाएगा, उसके हिसाब से अगर हम सप्लाई दे सके तो। तो दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने का मिला तो एक लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और हमारा चैनल के साथ बने रहिए, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही कुछ और एक वीडियो लेके आऊँगा, हमारे साथ बने रहिए।